तो यहाँ से हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा मिशन और हम जाने वाले हैं यहाँ पे moon पर, marse पर, तो सारे ऑर्बिट्स पर भी हम जाने वाले हैं। तो चलिए एंटर करते हैं एफ प्रेस करके। ओ भाई आ गया, हमने यहाँ पर space shuttle को कर दिया स्टार्ट। तो ये हम हैं, देखिए आप लुक देख सकते हो बाहर से, बढ़िया लुक है space shuttle का। और यहाँ पे लॉन्च हो रहा है। ओहो ओहो, यहाँ पे देखिए लॉन्च हो गया हमारा space shuttle. भाई मजा आ गया। ओहो क्या भाई क्या व्यू है, खतरनाक व्यू। चलिए बाहर आके देखते हैं हम। ओहो ये तो हम बाहर आ गए हैं भाई, मजा आ गया। कैसे हो सब लोग? भाई स्पेसशिप है यहाँ पर तो। ये कौन है भाई? हाँ मार दिया। ये साइंटिस्ट लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर? अरे ये तो एलियन है सर, ये लो पकड़ो सर, इसे पकड़ो, कैच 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 खेलो भाई। रिसर्च चल रही है, क्या कर रहे हो तुम लोग कॉफी वॉफी पी के? हाँ नहीं ये तो aliens नहीं थे भाई, ये तो हमारे ही लोग थे। सॉरी सर, कर लो आप रिसर्च। तो भाई जंप कर लेते हैं। ओ ओ पैराशूट भी है हमारे पास भाई। स्पेसशिप चला गया हमारा भाई। अरे भाई हम गिर रहे हैं यहाँ पर नीचे। ओ शिट कैट, ओ क्या व्यू है भाई, क्या व्यू है, खतरनाक। Hello guys, welcome to my channel. मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो गाइज आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं Grand Theft Space ये मॉड के बारे में। तो काफ़ी बेहतरीन मॉड है क्योंकि यहाँ पर हम जाने वाले हैं स्पेस में। तो यहाँ पर हमारी अर्थ को छोड़कर हम जाने वाले हैं स्पेस में। तो यहाँ पर आपको space shuttle मिलता है, तो space shuttle की हेल्प से आप जा सकते हो स्पेस में। वहाँ से आप टेलीपोर्ट हो सकते हो अलग अलग ऑर्बिट्स में एंड moon और marse के सरफेस पर। तो यहाँ पर हम marse पे भी जाने वाले हैं और moon पर भी जाने वाले हैं। तो काफ़ी बढ़िया मिशन होने वाला है क्योंकि हम अलग अलग ऑर्बिट को भी विजिट करेंगे एंड moon और marse के सरफेस पे भी हम जाने वाले हैं। तो देखिए काफ़ी बेहतरीन मॉड है ये। तो गाइज आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा है कि ये जो मॉड है वो लेटेस्ट वर्जन पर सपोर्ट नहीं करता है, लेकिन गाइज ये लेटेस्ट वर्जन में भी सपोर्ट करता है। मेरे पास gta का लेटेस्ट वर्जन भी है और एक ओल्ड वर्जन भी है, तो उन दोनों पे भी ये मॉड को मैंने टेस्ट किया और वो दोनों पे भी ये बिल्कुल सही तरीके से वर्क करता है। लेकिन ये मॉड में आपको एरर मिलता है। एरर की बात करें तो आपको मैं बताता हूँ कि ये एरर कब आता है। तो जैसे ही आप इस मॉड को इंस्टॉल करते हो और आपकी गेम में जाते हो तो वहाँ पर आपको स्टार मार्क दिखाई देता है, तो वहाँ से आपका मिशन स्टार्ट होता है। तो आपको एक मिशन कंप्लीट करना पड़ता है और वो मिशन कंप्लीट होने के बाद आपको space shuttle मिलता है, तो वहाँ से आप टेलीपोर्ट हो सकते हो।
लेकिन यहाँ पर आपको इंटरफेस भी मिलता है जहाँ से आप डायरेक्टली टेलीपोर्ट हो सकते हो marse पर, अलग अलग ऑर्बिट में, moon पर, तो वहाँ पर आप डायरेक्टली जा सकते हो। लेकिन अगर आपको space shuttle यूज़ करके जाना है तो आपको एक मिशन कंप्लीट करना पड़ता है। तो गाइज जब भी मैंने ये मेरे दोनों भी गेम वर्जन पर मैंने मिशन कंप्लीट किया, उसके बाद में मुझे एरर आ रहा था और मुझे space shuttle नहीं मिल रहा था। तो अगर आपको space shuttle अवेलेबल नहीं होगा तो आप स्पेस में नहीं जा सकते हो space shuttle की हेल्प से, लेकिन आप टेलीपोर्ट हो सकते हो। आपको इंटरफेस मिलता है अलग अलग ऑर्बिट में और moon और marse पर जाने के लिए, तो आप डायरेक्टली भी जा सकते हो। लेकिन अगर आपको space shuttle यूज़ करना है तो ही आपको एक मिशन कंप्लीट करना पड़ता है, लेकिन वो मिशन में आ रहा है एरर। तो हम देखने वाले कि वो एरर को भी हम कैसे सॉल्व करने वाले थे। वहाँ पर मैं मिशन को ही स्किप करने वाला हूँ ताकि आपको space shuttle मिल जाएगा, नहीं तो आपको एरर आ जाएगा। आप वो मिशन कंप्लीट करोगे और आपको एरर आ जाएगा और आपका space shuttle भी नहीं आएगा। तो यहाँ पर हम थोड़ा बहुत चेंज करने वाले हैं कोड में, ताकि जो हमारा मिशन है वो ऑटोमेटिकली कंप्लीट हो जाएगा और हमें space shuttle भी अवेलेबल हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं हम ये कैसे कर सकते हैं। तो गाइज चलिए पहले हम देखने वाले इस मॉड को हम कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं और क्या स्टेप्स रिक्वायर्ड है। तो गाइज आप देख सकते हैं ये रहे हमारे इंस्टॉलेशन के स्टेप्स यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने छह स्टेप्स में डिवाइड किया है। तो आप देख सकते हैं ये मेरे GTA 5 के गेम वर्जन। तो पहला है मेरा क्रैक्ड वर्जन और सेकंड है मेरा पेड वर्जन। तो ये मेरा लेटेस्ट अपडेटेड गेम है, तो कुछ दिनों पहले ये अपडेट आया था, तो मेरा ये लेटेस्ट अपडेटेड वर्जन है। तो इस पर भी ये मॉड बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहा है गाइज। तो गाइज आप देख सकते हैं Step 1 में आपको इंस्टॉल करना है latest ScripthookV, latest ScripthookVDotNet, एक स्क्रिप्ट्स का फोल्डर क्रिएट करना है और उसमें इंस्टॉल करना है Native UI, और उसके बाद में आपको इंस्टॉल करना है OpenIV और एक mods का फोल्डर क्रिएट करना है। हम जो भी चेंजेस करने वाले वो mods के फोल्डर में करने वाले, ताकि हमारी जो गेम की मेन फाइल है वो सेफ रहेगी। और अगर आपको ये मॉड को डिलीट करना है तो आप मॉड फोल्डर को डायरेक्टली डिलीट कर सकते हो। तो गाइस Step 2 में हम तीन इंस्टॉलेशन परफॉर्म करने वाले हैं। तो पहला हम Microsoft .NET Framework 4.5.2 को इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद में विजुअल स्टूडियो 2017 और उसके बाद में विजुअल स्टूडियो 2013। तो ये तीनों भी फ्रेमवर्क्स को हम इंस्टॉल करने वाले Step 2 में। और उसके बाद में हम परफॉर्म करने वाले Step 3। तो Step 3 में हम पहले इंस्टॉल करने वाले C weapon info blob limit adjuster को इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद में हम इंस्टॉल करने वाले हैं no boundary limits को। उसके बाद में हम बढ़ने वाले हैं Step 4 में। तो Step 4 में हम इंस्टॉल करने वाले हैं Packfile Limit Adjuster और उसके बाद में Heap Limit Adjuster. Step 4 complete होते हैं हम बढ़ने वाले हैं Step 5 में। तो Step 5 में आपको gameconfig file में चेंजेस करना है। तो गाइज इस मॉड के इंस्टॉलेशन में जो gameconfig file है वो आपके डायमंड कसिनो डीएलसी के लिए अवेलेबल है। तो अगर आपका गेम वर्जन लेटेस्ट वर्जन का होगा तो आपका गेम क्रैश करेगा यहाँ पर। तो ये gameconfig file आपको यूज नहीं आएगी क्योंकि आपका ये गेम क्रैश हो जाएगा। तो आपको लेटेस्ट gameconfig file को इंस्टॉल करना है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा वो हम कैसे करेंगे। और लास्ट स्टेप में हम इंस्टॉल करने वाले Grand Theft Space इस मॉड को। तो गाइस Step 1 के लिए आपको मेरा how to install Fortuner mod video देखना है। तो देखिए ये मेरा how to install Fortuner mod video.
तो इसमें मैंने आपको डिटेल में बताया कि आपको OpenIV कैसे इंस्टॉल करना है, Native UI, ScripthookV, ScripthookVDotNet, Menyoo Trainer. तो इन सारे स्टेप्स को यहाँ पर मैंने डिटेल में कवर किया है। तो अगर आपने अभी तक मॉड के लिए एक बेस सेटअप नहीं क्रिएट किया है तो आप इन सारे स्टेप्स को परफॉर्म कर लेना और आपका एक मॉड इंस्टॉलेशन के लिए बेस सेटअप क्रिएट कर देना। अगर आपका ये बेस सेटअप क्रिएट हो जाएगा तो आप कोई भी और मॉड इंस्टॉल कर सकते हो। तो गाइज इस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उस लिंक पर जाना और ये सारे स्टेप्स को फॉलो कर लेना। तो गाइज यहाँ पर ये सारे स्टेप्स फॉलो होते हैं, आपको बढ़ना है स्टेप टू में। तो स्टेप टू में हम इन तीनों भी फ्रेमवर्क्स को इंस्टॉल करने वाले हैं। तो देखिए ये हमारे हैं तीन फ्रेमवर्क्स। तो ये है डॉट नेट फ्रेमवर्क 4.5.2, ये हमारा विजुअल स्टूडियो 2017 और ये हमारा विजुअल स्टूडियो 2013। तो उसके बाद में स्टेप थ्री में हम इंस्टॉल करने वाले हैं C weapon info blob limit adjuster और no boundary limits. तो ये हमारा C weapon info blob limit adjuster और ये हमारा no boundary limits. तो ये दोनों भी मॉड को हम इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद में स्टेप फोर में हम इंस्टॉल करने वाले Packfile Limit Adjuster और Heap Limit Adjuster. तो ये हमारा पैक लिमिट एडजस्टर और ये हमारा Heap Limit Adjuster. Step five में हम इंस्टॉल करने वाले gameconfig file. तो गाइज इस मॉड इंस्टॉलेशन में आपको ये gameconfig फाइल मिलेगी, लेकिन ये डायमंड कसिनो अपडेट को सपोर्ट करती है। तो अगर आपका गेम वर्जन लेटेस्ट होगा तो ये gameconfig फाइल इंस्टॉल करने के बाद भी आपका गेम क्रैश होगा, इसलिए हम ये लेटेस्ट gameconfig फाइल को हम यहाँ पे डाउनलोड करने वाले हैं और इंस्टॉल करने वाले हैं। तो देखिए ये लेटेस्ट gameconfig फाइल है हमारी। तो ये कुछ दिनों पहले ही इसका अपडेट आया था। और फाइनली हम इंस्टॉल करने वाले हैं Grand Theft Space इस मॉड को। तो ये आपको OIV file मिलेगी। तो गाइज चलिए डाउनलोड करते हैं इन सारे mods को और इंस्टॉल करेंगे इस मॉड को। तो गाइज देखिए स्टेप वन के लिए आपको मेरा how to install Fortuner mod video देखना है। उसके बाद में हमें डाउनलोड करना है डॉट नेट फ्रेमवर्क 4.5.2। तो इस पर मैं करूंगा क्लिक। तो देखिए ये हो जाएगा डाउनलोड यहाँ पर। उसके बाद में हम डाउनलोड करने वाले विजुअल स्टूडियो 2017। तो देखिए यहाँ पर आपको बीट मिलेंगे x eighty six, x sixty four. तो आपके जो पीसी का बीट होगा उसके हिसाब से आप इसे डाउनलोड कर लेना। तो मेरा एक्स सिक्सटी फोर बीट है तो मैं इसे कर लूंगा डाउनलोड यहाँ पर। तो देखिए ये भी हो जाएगा डाउनलोड गाइज। उसके बाद में हम इंस्टॉल करने वाले विजुअल स्टूडियो 2013। तो मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर आपको x sixty four and x eighty six bit मिलेगा। तो आपके जो पीसी का बीट होगा उस हिसाब से आपको इन वर्जन को डाउनलोड करना है। तो देखिए मेरा एक्स सिक्सटी फोर बीट है तो मैं इसे कर लूंगा डाउनलोड यहाँ पर। तो ये हो जाएगा डाउनलोड। तो ये हमारा C weapon info blob limit adjuster. तो देखिए आपको यहाँ पे ऑल वर्जन्स मिलेंगे। तो ये हमारा करंट वर्जन, तो इसे कर लूँगा मैं डाउनलोड यहाँ पर। तो ये भी हो जाएगा डाउनलोड। उसके बाद में मैं डाउनलोड करने वाला no boundary limits. तो देखिए यहाँ पर करंट वर्जन है तो मैं इसे कर लूँगा डाउनलोड यहाँ पर। तो ये भी हो जाएगा डाउनलोड। उसके बाद में मैं डाउनलोड करने वाला है Packfile Limit Adjuster. तो देखिए ये ऑल वर्जन्स मिलेंगे। तो ये हमारा करंट वर्जन, तो इसे भी मैं कर लूँगा डाउनलोड यहाँ पर। तो ये भी हो जाएगा डाउनलोड। तो यहाँ पर अभी हम डाउनलोड करने वाले Heap Limit Adjuster. तो देखिए आपको यहाँ पे करंट वर्जन मिलेगा, तो मैं इसे कर लूँगा डाउनलोड।
तो ये भी हो जाएगा डाउनलोड। तो ये हमारी gameconfig फाइल। तो गाइज यहाँ पर ये gameconfig फाइल इंस्टॉल करने के बाद आपको गेम क्रैश का इशू आ सकता है, तो इसीलिए आप इस फाइल को इंस्टॉल करके ट्राई कीजिए, लेकिन आपका गेम क्रैश हो जाएगा। तो अगर आपका गेम क्रैश हो रहा है तो आपको लेटेस्ट gameconfig फाइल को इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पर देखिए, तो मैंने इस gameconfig फाइल को इंस्टॉल करके ट्राई किया था, लेकिन मेरा गेम क्रैश हो रहा था, इसलिए मैंने इंस्टॉल किया था लेटेस्ट gameconfig फाइल को। तो ये रही link latest gameconfig file की। तो यहाँ पर मैं दोनों भी लिंक को पोस्ट करने वाला हूँ। तो गाइज यहाँ पे देखिए ऑल वर्जन है, तो ये वन डे एगो का ही है। तो यहाँ पर मैं कर लूँगा डाउनलोड यहाँ पर, तो ये भी हो जाएगा डाउनलोड। तो गाइज यहाँ पे हमने सारे mods को कर दिया है डाउनलोड। तो बढ़ते हैं इंस्टॉलेशन स्टेप्स की तरफ। तो गाइज आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में ओपन है मेरी डाउनलोडेड mods की फाइल्स और राइट साइड में ओपन है मेरी GTA 5 की मेन डायरेक्टरी। तो यहाँ पर उन सारी mods की फाइल को यहाँ पर मैंने स्टेप्स वाइज अरेंज किया है। तो गाइज यहाँ पर Step 1 के लिए आपको मेरा how to install Fortuner mod video देखना है और ये सारे स्टेप्स को परफॉर्म करना है। और ये सारे स्टेप्स परफॉर्म होते ही आपका मॉड का एक बेस सेटअप रेडी हो जाएगा और आपके ये सारे सॉफ्टवेयर हो जाएंगे इंस्टॉल्ड। और उसके बाद में आपको बढ़ना है Step 2 में। तो यहाँ पे हम Step 2 में इंस्टॉल करने वाले हैं डॉट नेट के कुछ फ्रेमवर्क्स। तो देखिए ये हमारी Step 2, तो यहाँ पर प्रेजेंट है डॉट नेट के फ्रेमवर्क्स। तो चलिए पहले हम इंस्टॉल करने वाले हैं डॉट नेट फ्रेमवर्क 4.5.2। तो गाइज ये हमारा Microsoft dot net framework 4.5.2, तो ये हमारे पास पहले से अवेलेबल है। तो देखिए मैं इस पर क्लिक करूँगा और मैं इसे इंस्टॉल करने के लिए ट्राई करूंगा। तो देखिए ये मेरे पास पहले से अवेलेबल है, इसीलिए मुझे ये मैसेज आ रहा है कि हमारे पास ये पहले से इंस्टॉल्ड है हमारे पीसी पर। तो देखिए इसे मैं कर दूंगा क्लोज। तो अगर आपने इस डॉट नेट फ्रेमवर्क 4.5.2 को इंस्टॉल नहीं किया तो आप इसे इंस्टॉल कर लेना। तो अभी हम इंस्टॉल करने वाले विजुअल स्टूडियो 2017। तो गाइज यहाँ पर देखिए ये हमारा विजुअल स्टूडियो 2015 से लेकर विजुअल स्टूडियो 2019, तो ये भी मेरे पास पहले से अवेलेबल है, इसीलिए देखिए मुझे ये मैसेज आ रहा है। तो अगर आपके पास ये पहले से इंस्टॉल नहीं होगा तो आप भी इसे इंस्टॉल कर लेना। तो इसे मैं कर दूंगा क्लोज। तो गाइज अभी हम इंस्टॉल करने वाले विजुअल स्टूडियो 2013। तो ये हमारा विजुअल स्टूडियो 2013, तो इस पर मैं क्लिक करूंगा तो ये मेरे पास पहले से अवेलेबल है, इसीलिए मुझे ये मैसेज आ रहा है। तो अगर आपने इस विजुअल स्टूडियो 2013 को इंस्टॉल नहीं किया है तो आप इसे इंस्टॉल कर लेना। तो यहाँ पर मैं क्लोज कर दूंगा। तो गाइज यहाँ पे हमारे Step 2 हो चुके हैं डन। तो यहाँ पर मैं इसे कर दूंगा डन। तो हमने इन तीनों भी फ्रेमवर्क्स को यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया है। तो हम बढ़ते हैं Step 3 में। तो Step 3 में हम इंस्टॉल करने वाले हैं C weapon info blob limit adjuster और no boundary limits. तो गाइज ये हमारी Step 3। तो पहले हम इंस्टॉल करने वाले हैं C weapon info blob adjuster. तो इस पर मैं क्लिक करूंगा तो देखिए आपको ये दो फाइल्स मिलेगी। तो इन दोनों भी फाइल्स को यहाँ पे करना है कॉपी और आपको जाना है GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में। तो ये मेरी GTA 5 की मेन डायरेक्टरी है, तो यहाँ पर करना है पेस्ट। तो ये दोनों भी फाइल्स यहाँ पे आ गई है। तो उसके बाद में हम इंस्टॉल करने वाले हैं no boundary limits, ताकि आप स्पेस में जा सकते हो, आपको कोई बाउंड्री लिमिट्स नहीं मिलेगी।
तो देखिए, तो यहाँ पर आपको देखिए ये दोनों भी फाइल को यहाँ पे करना है कॉपी और आपको जाना है जी टी फाइव की मेन डायरेक्टरी में और यहाँ पे करना है पेस्ट। तो देखिए ये दोनों भी फाइल्स आ गई है हमारी जी टी फाइव की मेन डायरेक्टरी में। तो यहाँ पर हमारी स्टेप थ्री हो चुकी है डन। तो हमने इन दोनों भी फाइल्स को यहाँ पे कर दिया है इंस्टॉल्ड। तो चलिए बढ़ते हैं स्टेप फोर में। तो स्टेप फोर में हम इंस्टॉल करने वाले Packfile Limit Adjuster और Heap Limit Adjuster को। तो देखिए ये हमारी स्टेप फोर। तो यहाँ पर हम इंस्टॉल करने वाले Packfile Limit Adjuster और यहाँ पे देखिए आपको दो फाइल्स मिलेगी। तो इन दोनों भी फाइल्स को यहाँ पे करना है कॉपी और आपको जाना है जी टी फाइव की मेन डायरेक्टरी में और यहाँ पे करना है पेस्ट। तो ये मेरी जी टी फाइव की मेन डायरेक्टरी में दोनों भी फाइल्स आ गई है। उसके बाद में मैं इंस्टॉल करूँगा हीप एडजस्टर को। तो इसमें जाऊँगा मैं और देखिए आपको एक फाइल मिलेगी। तो ये डॉट ए एस I file को यहाँ पे मैं करूँगा कॉपी और यहाँ पे आपको जाना है जी टी फाइव की मेन डायरेक्टरी में और यहाँ पे करना है पेस्ट। तो ये भी फाइल हमारी जी टी फाइव की मेन डायरेक्टरी में आ गई है। तो गाइज यहाँ पे हमारी स्टेप फोर भी हो चुकी है डन। तो ये हमारी स्टेप फोर भी हो चुकी है डन यहाँ पर। तो इन दोनों भी फाइल्स को यहाँ पर मैंने कर दिया है इंस्टॉल जी टी फाइव की मेन डायरेक्टरी में। तो यहाँ पर हम इंस्टॉल करने वाले हमारी gameconfig फाइल। तो देखिए ये हमारे स्टेप फिफ्थ। तो देखिए आपको यहाँ पे gameconfig फाइल मिलेगी। तो ये gameconfig फाइल आपको जो हमारा मॉड है उसके साथ मिलती है, लेकिन ये हमारी जो gameconfig फाइल है वो आपकी डायमंड कसिनो डीएलसी तक ही सपोर्ट करती है। उसके बाद में अगर आपकी गेम वर्जन होंगे तो उस पर ये सपोर्ट नहीं करेगी, आपकी गेम क्रैश हो जाएगी। तो गाइज मैं रिकमेंड करता हूँ आपको कि आप लेटेस्ट gameconfig फाइल को इंस्टॉल करें। तो देखिए ये हमारी लेटेस्ट gameconfig फाइल जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो उस gameconfig फाइल को भी आप इंस्टॉल कर लेना। तो यहाँ पर हमने लेटेस्ट gameconfig फाइल को डाउनलोड किया था। तो देखिए ये हमारी लेटेस्ट gameconfig फाइल, तो इस gameconfig फाइल को हमें करना है इंस्टॉल। तो देखिए आपको जाना है इस लेटेस्ट gameconfig फाइल में और यहाँ पे आपको जाना है gta gameconfig में। देखिए आपको जाना है इस वर्जन में। अगर आपका लेटेस्ट वर्जन होगा तो आपका गेम वर्जन आपको चेक करना पड़ेगा। तो देखिए गेम वर्जन चेक करने के लिए आपको देखिए जाना है GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में। तो यहाँ पे आपकी जो डॉट ई एक्स सी फाइल होगी उस पर आपको राइट क्लिक करना है। यहाँ पे आपको जाना है प्रॉपर्टीज़ में और यहाँ पे आप जाओगे डिटेल्स में। तो डिटेल्स में आपको देखिए आपका गेम वर्जन दिखाई देगा। तो यहाँ पर अभी जो मैं गेम वर्जन कर रहा हूँ वो मेरा ओल्ड गेम वर्जन है, तो मेरा लेटेस्ट गेम वर्जन पर मैं नहीं ट्राई कर रहा हूँ जो कि मेरा पेड वर्जन है, उस पर ये मॉड इंस्टॉल नहीं कर रहा हूँ फिलहाल अभी। तो यहाँ पर जो मेरा गेम वर्जन है वो है one eight six eight point zero. तो मैं इस गेम वर्जन की gameconfig फाइल को इंस्टॉल करने वाला हूँ और ये है मेरा लेटेस्ट गेम वर्जन। तो अगर उसका गेम वर्जन आप देखोगे तो वो है, तो मेरा लेटेस्ट गेम वर्जन है one point zero two one eight nine point zero. तो अगर मैं इस गेम वर्जन पे इस मॉड को इंस्टॉल करूंगा तो देखिए तो मुझे ये gameconfig फाइल को इंस्टॉल करना पड़ेगा। और उसमें देखिए आप जो वन एक्स ट्रैफिक है, फाइव एक्स ट्रैफिक है, तो यहाँ पर देखिए मैं stock traffic means base G T A game config file को यहाँ पर मैं करूँगा इंस्टॉल। तो मैं इस पर जाऊँगा और ये gameconfig फाइल को कॉपी पेस्ट करूँगा। तो अगर मेरा गेम वर्जन ये लेटेस्ट गेम वर्जन होगा तो, लेकिन अभी मैं जो मैं इंस्टॉलेशन कर रहा हूँ वो मेरे ओल्ड वर्जन पे कर रहा हूँ। तो देखिए ये है मेरा ओल्ड वर्जन, तो उसका जो वर्जन है वो है one eight six eight point zero.
तो देखिए यहाँ पर मैं जाने वाला हूँ ओल्ड वर्जन्स में। तो अगर आपका ओल्ड वर्जन्स है आपको ओल्ड वर्जन्स के फोल्डर में जाना है और देखिए यहाँ पर आपका जो गेम वर्जन है वो आपको सर्च करना है। तो आप देख सकते हो मेरा जो गेम वर्जन है वो है 1.0.1868.0। तो ये मेरा गेम वर्जन है। तो मैं जाऊँगा इस फोल्डर में। तो यहाँ पर मैं जाने वाला हूँ stock traffic means G T A base इस फोल्डर में। तो देखिए ये मुझे gameconfig फाइल मिलेगी। तो मुझे ये gameconfig फाइल को यहाँ पे इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पर मैं ओपन आईवी स्टार्ट करने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पर मेरा ओपन आईवी हो चुका है स्टार्ट। तो ये हमेशा एडिट मोड में होना बहुत ज़रूरी है। तो अभी मुझे जाना है mods में, अपडेट में, update dot R P F, common data. तो देखिए आपको यहाँ पे gameconfig फाइल मिलेगी। तो ये हमारी gameconfig फाइल है जो पहले से प्रेजेंट है हमारी गेम में। तो हम इसे अपडेट करने वाले हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर इस gameconfig फाइल को मैं रिप्लेस करने वाला हूँ। तो देखिए मैं इस gameconfig फाइल को यहाँ पे करूँगा कॉपी और यहाँ पे कर दूंगा पेस्ट। तो देखिए हमारा जो गेम वर्जन था 1.0.1868.0, उस गेम वर्जन की मैंने gameconfig फाइल को यहाँ पे कॉपी पेस्ट किया है। तो यहाँ पर हमेशा आप अपना गेम का वर्जन चेक कर लेना और आपके गेम के वर्जन के हिसाब से आप इस कॉन्फ़िग फाइल को इंस्टॉल कर लेना। तो गाइज यहाँ पे हमारी gameconfig फाइल भी हो चुकी है इंस्टॉल। तो यहाँ पर हमारा ये स्टेप भी हो चुका है डन। तो यहाँ पर हमारा अभी गेम क्रैश नहीं होगा क्योंकि हमारी gameconfig फाइल यहाँ पे इंस्टॉल्ड है। तो हमने यहाँ पे लेटेस्ट gameconfig फाइल को इंस्टॉल कर दिया है, तो हमारा गेम यहाँ पे क्रैश नहीं होगा। तो अगर आपका गेम क्रैश हो रहा है मीन्स आपके gameconfig फाइल को आपको अपडेट करना है और आपके गेम के वर्जन के हिसाब से आपको कॉपी पेस्ट करना है। तो देखिए गाइज यहाँ पे हमारी स्टेप फिफ्थ भी हो चुकी है डन। तो बढ़ेंगे स्टेप सिक्स में। तो यहाँ पर हम इंस्टॉल करने वाले Grand Theft Space इस मॉड को। तो यहाँ पर आपको ओ आई वी फाइल मिलेगी। तो यहाँ पर ओपन आई वी में हमें इंस्टॉलेशन करना है। यहाँ पर देखिए तो गाइज हम जाएंगे स्टेप सिक्स में। तो देखिए आपको ये डॉट ओ आई वी फाइल मिलेगी। तो इस सिंपली इस फाइल को यहाँ पे करना है कॉपी और यहाँ पे करना है पेस्ट। तो हम यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे इस फाइल को हमारे ओपन आई वी में। तो देखिए हम इसे करने वाले इंस्टॉल mods के फोल्डर में। तो इंस्टॉल करेंगे। तो हम इसे mods के फोल्डर में इंस्टॉल करने वाले हैं ताकि हमारी जो गेम्स की मेन फाइल है वो सेफ रहेगी। और अगर आपको ये मॉड को डिलीट करना है तो आप सिंपली mods के फोल्डर को डिलीट कर देना। तो यहाँ पर हमारा मॉड हो गया है इंस्टॉल्ड। तो यहाँ पर हमारी स्टेप सिक्स भी हो चुकी है डन। तो स्टेप सिक्स भी हो चुकी है डन। तो गाइज आप देख सकते हैं स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में ये मॉड इंस्टॉल हो चुका है कुछ फाइल्स। तो यहाँ पर आपको G T S dot I N I file यहाँ पे जनरेट नहीं हुई है। तो आपका जो गेम स्टार्ट होगा उसके बाद में G T S dot I N I ये फाइल जनरेट होगी और उसी फाइल में हमें चेंज करना है। तो यहाँ पर देखिए आप जब गेम स्टार्ट करोगे तो आपको एक मिशन कंप्लीट करना है, उसके बाद में आपको एक space shuttle मिलता है। तो यहाँ पर वो जो मिशन हम लोग कंप्लीट करते हैं वहाँ पर एरर आ रहा है और ये मॉड वर्क नहीं कर रहा है, इसीलिए हमारा जो मिशन है उसे हम कंप्लीट करने वाले हैं ऑटोमेटिकली। तो यहाँ पर मैं कोड में चेंज करने वाला हूँ।
तो वो कोड में चेंज करते ही हमारा जो मिशन है वो कंप्लीट हो जाएगा और आपको एरर भी नहीं आएगा और आपको space shuttle भी मिल जाएगा। तो आप वो space shuttle यूज़ करके आप स्पेस में जा सकते हो। तो देखिए अभी तक वो फाइल जनरेट नहीं हुई है, तो फाइल का नाम होगा G T S dot I N I, तो उसमें आपको चेंज करना है। तो मैं आपको गेम स्टार्ट होने के बाद बताऊंगा। तो गाइस चलिए जाते हैं गेम में और देखते हैं हम इस मॉड को कैसे यूज़ कर सकते हैं और क्या कीज़ है इस मॉड को यूज़ करने के लिए। और चलिए जाते हैं स्पेस में और moon और marse के सरफेस पे हम विजिट करके आते हैं। तो चलिए जाते हैं गेम में।
Me that way. Probably wearing some under there as well.
तो गाइज यहाँ पे हमारी गेम हो चुकी है स्टार्ट। अब भाई हट जा। तो गाइज यहाँ पे देखिए आपका जब गेम स्टार्ट होगा तो आपको यहाँ पर मैप में दिखाई देगा। तो आपको देखिए मैप में इस लोकेशन पर जाना है तो आपका मिशन स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आपको इस स्टार के लोकेशन पर जाना है, लेकिन आप यहाँ पे आप डायरेक्टली भी जा सकते हो स्पेस में। तो यहाँ पे आपको नम की यूज़ करना है, तो नम नाइन की यूज़ करना है। तो नम नाइन की यहाँ पे प्रेस करूंगा मैं, तो देखिए ये इंटरफेस ओपन हो जाएगा हमारा जी टी एस ऑप्शंस का। अरे यहाँ पर कितना शोर शराबा कर रहे हैं ये लोग। तो देखिए मैं जाऊंगा सीन्स में, तो यहाँ पर देखिए अर्थ ऑर्बिट, जुपिटर, एटमॉस्फेयर। तो यहाँ पर देखिए आप moon पे भी जा सकते हो, moon marse ऑर्बिट में जा सकते हो। यहाँ से डायरेक्टली आप टेलीपोर्ट हो सकते हो। देखिए तो यहाँ से भी आप टेलीपोर्ट हो सकते हो डायरेक्टली। और यहाँ में हम यहाँ पे ऑर्बिट में आ गए हैं ऊपर, देखिए सामने ही हमारा marse है। तो देखिए हम जा सकते हैं, तो ऑर्बिट में आ गए हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ से टेलीपोर्ट हो सकते हो सरफेस पर भी। तो देखिए यहाँ पर मैं अगेन यहाँ पर नम नाइन यूज़ करूँगा, सीन्स में जाऊँगा तो हम marse के सरफेस में भी जा सकते हैं। देखिए तो यहाँ पे हम marse के सरफेस में भी आ गए हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे डायरेक्टली आ सकते हो। नम नाइन यूज़ करूँगा, सीन्स में जाऊँगा और यहाँ पर हम रिटर्न टू अर्थ जाएंगे, तो हम अर्थ पे आ गए हैं। तो देखिए इस तरीके से आप डायरेक्टली भी टेलीपोर्ट हो सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपको space shuttle नहीं मिल रहा है। तो देखिए अगर आपको space shuttle के साथ जाना है तो आपको मिशन कंप्लीट करने पड़ते हैं। तो यहाँ पर गेम को मैंने अगेन स्टार्ट कर दिया है। तो देखिए आपको यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा, आपको ये मिशन को कंप्लीट करना है, लेकिन ये मिशन आपका कंप्लीट होते ही आपको एरर आने वाला है। तो आपको दिखाता हूँ मैं यहाँ पर कैसे मिशन कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ पर मैं स्टार लोकेशन पर जाऊँगा। देखिए यहाँ से हमें अंदर जाना है।
I watched the CO's little extra detailing to the
अरे हटो यार।
I might as well deploy to Guantanamo.
engine. Every wife safer and the people are nicer.
Safer best.
तो देखिए मैं लिफ्ट से ऊपर जाऊँगा,
Oh, okay, Wanda. You must be alone right now. I'd love to be in there with you. Who knew all that scarring could be so smooth?
तो हम ऊपर जाएंगे यहाँ पे।
Wanda, your husband isn't gonna leave Afghanistan until the president personally grabs him by the neck and chucks him out.
तो हम टॉप फ्लोर पे आ गए यहाँ पर। हेलो, ये सर से बात करेंगे हम।
Don't worry, Wanda, I'm deployment proof. I'll be on base.
Hey how are you.
She better be deleting these photos after.
तो यहाँ पर हम जाएंगे डेटा कलेक्ट करने के लिए। यहाँ से क्या देख रहे हो सर? हाँ अरे भाई, तो हमें डेटा कलेक्ट करना है। तो डेटा कलेक्ट करने के लिए देखिए आपको यहाँ पर जाना है, इस पॉइंट पर जाना है मुझे डेटा कलेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पर मैं जाऊँगा। अरे डेटा कलेक्ट करना है रे मुझे बाबा। तो डेटा कलेक्ट करेंगे हम यहाँ पर ऊपर जाकर। तो देखिए ई करूँगा मैं यहाँ पर, तो यहाँ पर हम डेटा कलेक्ट करेंगे। तो ये सारे जो भी सैटेलाइट्स दिखाई दे रहे हैं तो उन सारे सैटेलाइट्स पे हमें डेटा कलेक्ट करना है। तो देखिए हमारा डेटा कलेक्ट हो गया है, डेटा कलेक्टेड यहाँ पर देखिए ये हमारा मिशन हो गया है। तो अभी हमें ये डेटा को देखिए साइंटिस्ट को देना है। आ भाई, तो देखिए हमें ये लैब में जाना है, ह्यूमन लैब्स में। तो यहाँ पर मैं हो जाऊँगा टेलीपोर्ट। तो यहाँ से मैं जाऊँगा अंदर। तो देखिए आप, आपको लिफ्ट से डायरेक्टली बाहर जाना है। Sir how are you, scientist कहाँ मिलेंगे? तो देखिए साइंटिस्ट यहाँ पर है। तो हम बात करेंगे ई प्रेस करके। देखिए डिलीवरी सक्सेसफुल हो गया है। हमें इस लैब को करना है एग्जिट। तो यहाँ से मैं एग्जिट करूँगा, ई प्रेस करूँगा और हम बाहर आ गए। देखिए यहाँ पे अभी हमें space shuttle मिलेगा, लेकिन यहाँ पर गेम का एरर आ रहा है। तो देखिए हमें लोकेशन तो बता रहा है हमें, तो लेकिन यहाँ पर ये गेम, तो यहाँ पर देखिए हमें एरर आ जाएगा और हमें space shuttle नहीं मिलेगा। तो हम देखने वाले कि उस एरर को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं और हम space shuttle कैसे ले सकते हैं डायरेक्टली। तो हमें इस लोकेशन पर जाना है। तो देखिए an error has occurred, you can find more information in space dot log. तो यहाँ पर हमें एरर आ गया है। और यहाँ पे देखिए अगर आप नम नाइन प्रेस करोगे तो आपका इंटरफेस भी ओपन नहीं होगा, आपका ये मॉड क्रैश हो चुका है, आपका ये मॉड वर्क नहीं करेगा। तो देखिए आपको कोई भी सिंबल नहीं दिखाई देगा और आपका मॉड भी वर्क नहीं करेगा। तो आपको space shuttle भी नहीं मिल रहा है यहाँ पर देखिए। तो space shuttle का जो लोकेशन है वो इस लोकेशन पर होता है, space shuttle हमें मिलता है। यहाँ पर आपको space shuttle भी नहीं दिखाई देगा इस लिस्ट में। तो देखिए यहाँ पर ये हमारा मॉड हो चुका है क्रैश, तो एरर आ गया हमारे मॉड में। तो चलिए देखते हैं इस एरर को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं और आप space shuttle से कैसे जा सकते हो स्पेस में। तो गाइज यहाँ पे हम चेंज करने वाले हैं, तो फाइल का नाम होगा G T H dot I N I. तो जब भी आप इस मॉड को रन करते हो उसके बाद ही वो फाइल जनरेट होती है। तो ध्यान रखना कि वो फाइल जनरेट होने के लिए आपको इस मॉड को स्टार्ट करना है पहले। तो ये मॉड आपके गेम में स्टार्ट होने के बाद ही वो फाइल जनरेट होती है, उसके पहले वो आपको फाइल नहीं दिखाई देगी। इसलिए ज़रूर ध्यान में रखना कि आपको पहले आपका गेम एक बार स्टार्ट करना है, उसके बाद में ही आप उस फाइल में चेंज कर सकते हो।
तो देखिए चलिए मैं जाता हूँ उस फाइल में और वो फाइल में हम चेंज करने वाले हैं। तो गाइज आप देख सकते हो राइट साइड में ओपन है मेरी gta 5 की मेन डायरेक्टरी। तो ये हमारी मेन डायरेक्टरी है। तो यहाँ पर आपको जाना है स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में। तो देखिए यहाँ पर आपको G T S dot I N A file मिल जाएगी। तो अगर आपने इस मॉड को पहले स्टार्ट नहीं किया है फर्स्ट टाइम, तो इसीलिए आप अपना पहले गेम स्टार्ट करना और वो मॉड रन के बाद ही ये फाइल जनरेट होगी। तो चलिए इस फाइल पर मैं क्लिक करूँगा और देखिए ये आपको आपको अलग अलग ऑप्शंस मिलते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेन मिशन, जो कि हमारा मेन मिशन था जो अभी हम कंप्लीट करने के लिए ट्राई कर रहे थे, और वो मिशन, मिशन कंप्लीट होने के बाद हमें एरर आ रहा था और हमें space shuttle नहीं मिल रहा था। तो ये मिशन कंप्लीट होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो मिशन का स्टेटस है वो ज़ीरो है क्योंकि हमारा मिशन ये कंप्लीट नहीं हुआ है। तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे वन। तो यहाँ पर देखिए तो हमारा जो मिशन स्टेटस है वो है वन, यानी कि कंप्लीटेड। तो यहाँ पर हमारा मिशन वन हो चुका है कंप्लीट और हमें space shuttle भी मिल जाएगा। तो देखिए आपको यहाँ पर ज़ीरो टू वन करना है, तो यहाँ पर आपका मिशन हो जाएगा कंप्लीट और आपको space shuttle भी मिल जाएगा और आप स्पेस में भी जा सकते हो। तो हम यहाँ पर mission status equal to one करेंगे। इसे मैं सेव कर दूंगा और यहाँ पर देखिए मैं इसे क्लोज कर दूंगा। तो देखिए एक बार आप चेक कर लेना। तो यहाँ पर आपका जो मिशन स्टेटस है वो है वन। तो यहाँ पर अगेन हम अभी हमारे गेम को स्टार्ट करने वाले हैं और देखेंगे space shuttle से हम कैसे जा सकते हैं स्पेस में। तो हमारी गेम हो चुकी है स्टार्ट। यहाँ पर देखिए,
You'll be digging your own grave when I'm done with you.
अरे भाई रहने दो, मत मारो इतना। तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको space shuttle देखना है। देखिए यहाँ पे आपको space shuttle सर्च करना है। तो इस लिस्ट में आपको space shuttle मिल जाएगा। तो देखिए ये space shuttle हमारा इस लोकेशन पर है। तो मैंने कहा था आपको इस लोकेशन पर आपको space shuttle मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम होने वाले टेलीपोर्ट और उस space shuttle में हम जाएंगे, हम स्टार्ट करने वाले हमारे मिशन को। तो गाइज हमारा ये जो फर्स्ट मिशन है वो कंप्लीट होने के बाद ही हमें ये space shuttle मिलता है। तो आपने देखा था हमें एरर आ गई थी, इसीलिए हमने जो G T S dot I N file थी उसमें हमने मिशन स्टेटस को कर दिया वन, ताकि हमारा मिशन हो जाएगा कंप्लीट और हमें मिल जाएगा ये space shuttle. तो अभी हमें space shuttle मिल गया है, तो हम टेलीपोर्ट होने वाले हैं उस जगह पर। तो जरा आप लुक देखिए पीछे, देखिए ये रहा ज़बरदस्त space shuttle. तो देखिए आप space shuttle को देख सकते हो यहाँ से। तो हमें इस space shuttle में जाना है, भाई मज़ा आने वाला है। देखिए हम यहाँ से देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया space shuttle है। तो यहाँ से हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा मिशन और हम जाने वाले हैं यहाँ पे moon पर, marse पर, तो सारे ऑर्बिट्स पर भी हम जाने वाले हैं। तो चलिए एंटर करते हैं एफ प्रेस करके। ओ भाई आ गया, हमने यहाँ पर space shuttle को कर दिया स्टार्ट। तो ये हम हैं, देखिए आप लुक देख सकते हो बाहर से, बढ़िया लुक है space shuttle का। और ये हम अंदर से देखिए। तो चलिए लॉन्च करते हैं हमारे space shuttle को यहाँ से। और मैं यहाँ पे स्पेस प्रेस करूंगा देखिए लॉन्च करने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा स्पेस की लॉन्च। और यहाँ पे लॉन्च हो रहा है।
Mission 41D, flight of the orbiter Discovery, and the has cleared the tower.
ओहो ओहो, यहाँ पे देखिए लॉन्च हो गया हमारा space shuttle. भाई मजा आ गया। ओहो, देखिए हम जा रहे ऊपर हमारे space shuttle के साथ। ओहो, हम बहुत ऊंचाई पर आ गए। देखिए अर्थ का ऑर्बिट हम यहाँ से छोड़ रहे हैं, हम अर्थ के ऑर्बिट के बाहर जा रहे हैं। और यहाँ पे हम आ गए स्पेस में। तो यहाँ से हम स्पेस में आ जाते हैं। तो देखिए हमारा जो वीनस है वो वीनस यहाँ पर है, हमारी अर्थ, और यहाँ पे हमारा marse है। तो यहाँ से देखिए आपको ड्राइव करने में बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो अगर हम सीधे जाएंगे तो यहाँ से हम marse में चले जाएंगे। तो आप डायरेक्टली भी टेलीपोर्ट हो सकते हो। तो अगर आप टेलीपोर्ट होना चाहते हो आपको नम नाइन प्रेस करना है। यहाँ पर आपको सीन्स में जाना है और यहाँ से आप अलग अलग ऑर्बिट में जा सकते हो। चलिए हम marse में जाएंगे। यहाँ पे मैं नम कीज यूज़ कर रहा हूँ डाउन जाने के लिए। नम एट से हम डाउन चले जाएंगे, नम फाइव से हम अप चले जाएंगे, नम फोर और सिक्स से हम कंट्रोल कर सकते हैं लेफ्ट एंड राइट। तो देखिए डिफ़िकल्ट है बहुत जाना। तो चलिए हम टेलीपोर्ट हो जाएंगे। मैं यहाँ पर नम नाइन प्रेस करूँगा, सीन्स में जाऊँगा। देखिए अलग अलग ऑर्बिट्स मिलेंगे हमें। तो चलिए ऑर्बिट्स हम देख लेते हैं यहाँ पर एक एक करके। तो देखिए ये अर्थ ऑर्बिट है, तो ये हमारी अर्थ ऑर्बिट है, तो हम अर्थ के ऑर्बिट पर आ गए। देखिए ये यूरोपा सरफेस, तो देखिए हम यूरोपा सरफेस पे आ गए हैं। भाई बढ़िया लग रहा है, गन लगेगी हमें भाई। तो ये हमारा जुपिटर एटमॉस्फेयर। ओहो भाई खतरनाक लग रहा है जुपिटर का एटमॉस्फेयर यहाँ पर। ओहो ओहो खतरनाक एटमॉस्फेयर भाई। तो मैं अगेन नम नाइन प्रेस करूंगा। देखिए जुपिटर ऑर्बिट, तो ये हमारा जुपिटर का ऑर्बिट है। ओहो देखिए सामने जुपिटर है, तो यहाँ से हम जुपिटर पे जा सकते हैं। हम पास में जाएंगे जुपिटर के। अगेन नम नाइन प्रेस करूंगा मैं। ये marse ऑर्बिट है हमारा, देखिए marse. तो भाई चलो marse पर। देखिए एकदम पास में आ गए हम यहाँ पे। ओहो बहुत बड़ा लग रहा है हमारा ये marse. ओहो क्या भाई क्या व्यू है, खतरनाक व्यू यहाँ से, काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे ये देखकर। देखिए और यहाँ पर हम marse के सरफेस पे आ गए हैं। अरे भाई आ गए हम marse पे। हेलो सर, कैसे हो सब लोग? भाई स्पेसशिप है यहाँ पर। तो ये कौन है भाई?
Dickweed!
हाँ मार दिया। ये साइंटिस्ट लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर? अरे ये तो एलियन है, ये अलग ही लोग हैं। अरे भाई मार रहे हैं मुझे भाई, बम गोले डाल दो इन पर। लो भाई सर ये लो पकड़ो, सर इसे पकड़ो, कैच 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 खेलो। अरे ये तो सब एलियन है, aliens है ये सब। ले लो सर कैच कैच। तो हम space shuttle में चले जाएंगे और चलिए लॉन्च करते हैं हमारे space shuttle को। और ये हम टेक ऑफ होते हुए, और हमारा ये टेक ऑफ बढ़िया सा। देखिए अंदर का व्यू, ओहो भाई मज़ा आ गया। और यहाँ से हम निकल जाएंगे बाहर। एलियन का जो स्पेसशिप था वो कहाँ पे गया पता नहीं, वरना उससे भी हम धो डालते हैं। चलिए बाहर ऊपर चले जाते हैं स्पीड में लॉन्च करके। और देखिए हम marse के सरफेस से ऊपर जा रहे हैं। और देखिए हम बाहर आ गए हैं ऑर्बिट के, marse के। देखिए हम marse के ऑर्बिट के बाहर आ गए यहाँ पर। चलिए बाहर आके देखते हैं हम। ओहो ये तो हम बाहर आ गए हैं भाई, मज़ा आ गया। देखिए हमारे space shuttle से हम बाहर आ गए हैं। देखिए व्हीकल हम रिपेयर कर रहे हैं, हमारी जो space shuttle था वो हमने तोड़ दिया था तो रिपेयर हो गई है। तो चलिए हम अगेन जाएंगे हमारे स्पेसशिप में। तो यहाँ पर देखिए moon सरफेस है, नेपच्यून ऑर्बिट, तो moon सरफेस पे जाएंगे। तो आ गए हम moon सरफेस में भाई। ओहो हमारी अर्थ देखिए। अरे भाई ये लोग फिर से आ गए यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं अगेन प्रेस करूँगा नम नाइन सीन्स में, यहाँ पे नेपच्यून एटमॉस्फेयर। ओहो क्या भाई, भाई खतरनाक एटमॉस्फेयर है नेपच्यून का। तो अगेन मैं नम नाइन प्रेस करूँगा, सीन्स में जाऊँगा, नेपच्यून ऑर्बिट में जाऊँगा। तो ये हमारा नेपच्यून का ऑर्बिट है। देखिए काफ़ी बढ़िया सीन्स मिलते हैं आपको इस मॉड में। सीन्स में जाऊँगा, सैटर्न एटमॉस्फेयर में जाऊँगा। ओ भाई तो काफ़ी बढ़िया मॉड है ये, तो काफ़ी बढ़िया मॉड है ये, बहुत सारे सीन्स आपको मिलते हैं। तो भाई जंप कर लेते हैं। ओ ओ पैराशूट भी है हमारे पास भाई, स्पेसशिप चला गया हमारा भाई। अरे भाई ओहो ओ हम गिर रहे हैं यहाँ पर नीचे। ओ शिट। चलिए अगेन नम नाइन सीन्स, टाइटन सरफेस में जाएंगे हम। ओहो, तो टाइटन के सरफेस में हम लैंड करने वाले हैं। भाई कुछ दिखाई नहीं दे रहा हमें, पहाड़ी पहाड़ है यहाँ पर। ओ सरफेस पे हम जाने वाले थे। भाई बाहर आ जा, भाई बाहर आ जा। काफ़ी बढ़िया है भाई, ऊपर आ जा भाई। अच्छा हमें स्विमिंग भी आती है, स्विम सूट भी लाना चाहिए था हमें। ओ भाई खतरनाक सरफेस है ये तो। आ जा भाई ऊपर। ओ शिट मैन, कैट। ओ क्या व्यू है भाई, क्या व्यू है, खतरनाक। तो ये मुझे स्पेस, स्टार्स, गैलेक्सीज काफ़ी पसंद है, तो मुझे ये एक्सप्लोर करने के लिए बहुत मज़ा आया, काफ़ी अच्छा फील आया मुझे यहाँ पर जाकर। तो अगर आपको भी पसंद है ये सारी चीज़ें तो आप इस मॉड को ज़रूर इंस्टॉल कर लेना। देखिए तो चलिए अगेन मैं नम नाइन प्रेस करूँगा, सीन्स में जाऊँगा। तो अभी हम जाएंगे यूरेनस एटमॉस्फेयर में। ओहो यूरेनस के एटमॉस्फेयर देखिए, बाप रे भाई। तो चलिए नम नाइन अगेन। तो यूरेनियस के हम ऑर्बिट में जाएंगे। तो यूरेनस के ऑर्बिट में हम आ गए। ये हमारा यूरेनस के ऑर्बिट है। ओहो अगेन नम नाइन प्रेस करूँगा, सीन्स में जाऊँगा। ये वीनस ऑर्बिट है स्पेस में, तो वीनस को ऑर्बिट में आ गए हम। तो देखिए सामने वीनस है। अगेन सीन्स में जाऊँगा, वीनस के सरफेस में हम जाएंगे। भाई सरफेस में आ गए हम वीनस के। ओहो ओहो आ गए पास में हम आ गए, शैडो से हमें समझ रहा है। ओ भाई मज़ा आ गया एक्सप्लोर करके ये। तो अगेन नम नाइन सीन्स में जाऊंगा। तो देखिए इतने सारे आपको यहाँ पे सीन्स मिल जाते हैं। तो काफ़ी बढ़िया मॉड था और सच में मुझे एक्सपीरियंस करके काफ़ी अच्छा लगा कि हम यहाँ पे स्पेस में गए हैं, हम अलग-अलग, हम अलग-अलग एटमॉस्फेयर में गए, तो उन एटमॉस्फेयर का एक्सपीरियंस था वो भी काफ़ी अच्छा था। मुझे काफ़ी अच्छा लगा marse पे जाकर, moon पर जाकर। तो काफ़ी अलग-अलग ऑर्बिट्स पर आप जा सकते हो, अलग-अलग एटमॉस्फेयर्स को आप एक्सपीरियंस कर सकते हो। तो काफ़ी बढ़िया मॉड है, आप भी इस मॉड को ऐसे ही इंस्टॉल कर लेना, तो काफ़ी बढ़िया मॉड है ये। तो गाइज, तो गाइज अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और हाँ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों, क्योंकि हम ऐसी मज़ेदार वीडियोज़ लाते रहेंगे। गाइज मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। तो गाइज अगर आपको अर्थ पे जाना है तो यहाँ पर मैं नम नाइन प्रेस करूँगा, सीन्स में जाऊँगा और यहाँ पे देखिए आपको लास्ट में ऑप्शन मिलेगा रिटर्न टू अर्थ। तो हम आ जाएंगे अर्थ पर। तो हम अर्थ पर आ गए भाई, बहुत बड़े सफ़र के बाद हम अर्थ पे आ गए हैं।
तो देखिए हम आ गए अर्थ पे। तो गाइज मिलते हो अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।